दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे anvira education के youtube channel पर और मैं संपत लेड आप सभी के लिए जस्ट अभी एक वैकेंसी जो रिलीज की गई है R S M S S B के द्वारा, उसके लिए कंप्लीट डिटेल लेके हाजिर हो चुका हूं। वैकेंसी आप सभी के सामने है। राजस्थान के अंतर्गत जो है संगणक भर्ती को लेकर बहुत ही लंबे टाइम से जो युवा वेट कर रहे थे तो उन सभी के लिए यहां पर बहुत ही शानदार खुशखबरी रिलीज हो चुकी है। यहां पर आपके लिए टोटल पांच सौ तिरासी पदों पर जो है संगणक भर्ती रिलीज की गई है। कंप्यूटर की जो भर्ती है वो रिलीज की गई है। यहां पर आप देख सकते हैं गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए यहां पर पांच सौ बारह पोस्ट है, अनुसूचित क्षेत्र के लिए इक्यावन इकहत्तर पोस्ट जो है इसके अंतर्गत रखी गई है यहां पर आपके। ठीक है, ऑनलाइन आवेदन की डिटेल्स वगैरह यहां पर मैं कंप्लीट यहां पर आपको देने वाला हूं। ठीक है, तो जो प्रोसीजर आपके दूसरी वैकेंसीज के लिए करते हैं वहां पर आप इसमें भी कर सकते हैं आर एस एस बी की साइट पर, या फिर आप S S O dot Rajasthan dot government dot in पर जाके भी जो है इसकी कंप्लीट डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं। वैसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके सामने है तो उसको ध्यान में रखते हुए आप इसके हिसाब से आगे अपने अप्लाई कर दीजिएगा। अगर आप सामान्य व सामान्य वर्ग व क्रीमी लेयर श्रेणी के अंतर्गत अन्य पिछड़ा वर्ग या अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक हैं तो आपके लिए यहाँ पर छह सौ रुपए का फीस रखा गया है। अगर आप यहाँ पर राजस्थान के अंतर्गत अनुसूचित जाति, कमजोर वर्ग या अनुसूचित जनजाति से तो आपके लिए यहाँ पर फीस जो है वो आपके चार सौ रुपए रखी गई है। और समस्त जो दिव्यांगजन है उन सभी के लिए यहाँ पर चार सौ रुपए का फीस इसके अंदर भी रखा गया है। ये तो होगी बात यहाँ पर फीस को लेकर, जो भी साथी फीस को लेकर यहाँ पर प्रॉब्लम कर रहे थे तो उनके लिए यहाँ पर आपके डिटेल्स मिल चुकी है। बाकी ये हेल्पलाइन नंबर भी आप जो है बाद में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो आप इसको लेकर डिस्कस कर सकते हैं। पदों का वर्गीकरण यहाँ पर आप देख सकते हैं। सामान्य के अंतर्गत एक सौ उनतीस है, अनुसूचित जाति में सत्तावन पोस्ट है, इसमें अनुसूचित जाति के आपके तैंतालीस है और इनके साथ देखो महिलाओं की ये डिटेल्स भी आप यहाँ पर देखते जाइएगा। ठीक है, और यहाँ पर अन्य पिछड़े वर्ग में आपके छिहत्तर है, महिलाओं के बाईस है, अति पिछड़े वर्ग में अठारह है सामान्य और महिलाओं के पांच है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग है उनके लिए छत्तीस और दस महिलाओं के हैं। इस प्रकार से पोस्ट यहाँ पर आपके कैटेगराइज की गई है। ठीक है, अब और डिटेल्स इसके अंतर्गत देख सकते हैं हम यहाँ पर, तो <clears throat> जहां जहां पे इंपॉर्टेंट डिटेल्स है मैं उनको साथ में आपको बताता जाता हूं। पात्रें उपलब्ध नहीं होने की दशा में चलिए यहाँ पर ये जो डिटेल्स आपके अन्य परीक्षाओं में जो लागू होती है वहां पर डिटेल्स यहाँ पर भी आपके लिए रखी गई है। चलिए, तो ये आपके जो गेम्स रिलेटेड जिनके भी सर्टिफिकेट्स वगैरह है तो उनको भी यहाँ पर इसके अंदर फायदा मिलने वाला है, तो वो डिटेल्स भी आपके लिए यहाँ पर है। ये दिव्यांगजनों के लिए डिटेल्स है। और वेतनमान का यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके अंदर पे लेवल जो है वो एट रहेगा, इसके अंतर्गत ध्यान रखिएगा। ठीक है, पे लेवल जो एट यहाँ पर आपके इसके अंतर्गत रखा गया है, इसके अंतर्गत आपको पेमेंट यहाँ पर दे होगा। पात्रता और शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर आप देख सकते हैं, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से गणित या सांख्यिकी व अर्थशास्त्र में कम से कम एक विषय के साथ स्नातक की उपाधि आपके पास होनी चाहिए। भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता पार्ट फर्स्ट ए बी सी का प्रमाण पत्र आप ला सकते हैं, या सेकंड इसके अंतर्गत दिया हुआ इलेक्ट्रॉनिक विभाग भारत के नियंत्रणाधीन D O I D O I A C C द्वारा संचालित ओ लेवल या उच्चतर लेवल प्रमाण पत्र, या इसके अलावा आपके N L I T नई दिल्ली द्वारा कंप्यूटर संकलना संकल्पना का प्रमाण पत्र आपके पास है तो कर सकते हैं। कोपा का अगर आपके पास है तो आप इसके अंदर कर सकते हैं। इसके अलावा आपके कंप्यूटर एप्लीकेशन में डिग्री डिप्लोमा प्रमाण पत्र है तो कर सकते हैं आप। एक विषय में कंप्यूटर विज्ञान, कंप्यूटर एप्लीकेशन के साथ सीनियर सेकेंडरी का प्रमाण पत्र है तो आप इसके अंतर्गत कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपके पास पॉलिटेक्निक डिप्लोमा है तो आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा राजस्थान नॉलेज कॉर्पोरेशन लिमिटेड से अगर आपके पास कोई प्रमाण पत्र है तो भी आप इसके अंतर्गत भर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास राजस्थानी संस्कृति का ज्ञान और देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी में कार्य करने का नॉलेज आपको होना चाहिए। ठीक है, ये चीज आपको इसके अंदर ध्यान रखनी है भाई। संगणक भर्ती में न्यूनतम जो उत्तीर्णांक अंक वो है वो आपके चालीस परसेंट इसमें रखे गए हैं, तो चालीस परसेंट का क्राइटेरिया इसमें भी आपको पास करना अनिवार्य होगा भाई। ठीक है, अगर एज लिमिट की अगर बात करें तो इसमें अठारह से लेकर चालीस साल का एज क्राइटेरिया इसमें रखा गया है। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस के अनुसार इसमें काउंटिंग की जाएगी। पेंशन वगैरह इसके अंदर भी आपके लागू होगी। पंजीयन शुल्क वगैरह आपको यहाँ पर देख लीजिए भाई। ठीक है, पंजीयन शुल्क राज्य के निर्धारित ई मित्र कियोस्क, जन सुविधा केंद्र, नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड एवं क्रेडिट कार्ड के माध्यम से दिनांक बारह जुलाई दो हज़ार तेईस से लेकर दस अगस्त तक आप कर सकते हैं। बारह जुलाई से लेकर दस अगस्त तक आपको जो है इसके अंदर डेट टाइम का जो है क्राइटेरिया मिल रहा है, तो इसके अंतर्गत है कि आप जो है इसके अंतर्गत अप्लाई कर लीजिएगा। इसका जो एग्जाम है वो आपके लिए चौदह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को आयोजित करवाया जाएगा, ध्यान रखिएगा। <clears throat> ठीक है, दस अक्टूबर चौदह अक्टूबर को करवाया जाएगा, ध्यान रखिएगा यहाँ पर। और दस अगस्त तक आपके लिए लास्ट यहाँ पर रखी गई है। चौदह अक्टूबर तक आपके एग्जाम के लिए आप तैयारी कर लीजिएगा भाई, ताकि आप यहाँ पर कोई इसके अंदर कोई प्रॉब्लम आपको ना हो। आवेदन करने के लिए मैंने आपको S S O I D का कॉन्सेप्ट बता ही दिया है। जो वैकेंसी के लिए आप दूसरों में अप्लाई करते हैं वो इस कॉन्सेप्ट आपके इसके अंदर रहेगा। अब इसके जो सिलेबस है उसको लेकर भी डिस्कशन कर लेते हैं इसमें। तो देखिए सिलेबस क्या स्कीम आपको यहाँ पर बता देता हूँ। सिलेबस में पार्ट ए में यहाँ पर आपके जो है जनरल नॉलेज का आपके कॉन्सेप्ट रखा गया है, जिसमें तीस क्वेश्चन आपके रहेंगे तीस नंबर के। जनरल नॉलेज के अंतर्गत आपके तीस नंबर के तीस क्वेश्चन रहेंगे। पार्ट बी में आपके स्टेटिक्स, इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स का कॉन्सेप्ट इसमें रखा गया है, जिसमें आपके सत्तर नंबर के क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल सौ नंबर का पेपर इसमें रहेगा। एक बटा तीन का आपके जो है माइनस मार्किंग इसके अंतर्गत रखा गया है। ठीक है, एक बटा तीन एक क्वेश्चन को गलत करने के पीछे आपके एक बटा तीन का माइनस मार्किंग इसके अंतर्गत कंडक्टेड रखा गया है। सौ नंबर का पेपर रहेगा, चालीस परसेंट का मिनिमम क्राइटेरिया आपको रखा गया है भाई, ध्यान रखिएगा। और जो पेपर रहेगा वो आपके बैचलर डिग्री का स्टैंडर्ड यहाँ पर फॉलो करेगा। पार्ट ए में यहाँ पर आपके देख सकते हो राजस्थान के अंतर्गत जियोग्राफी, नेचुरल रिसोर्सेज और socio economics development of Rajasthan आपको इसके अंदर पूछी जाएगी। History, art, culture and heritage Rajasthan इसके अंदर पूछे जाएंगे। फिर करंट इवेंट और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन से रिलेटेड को करंट मेजर डेवलपमेंट है वो यहाँ पर आपको पूछे जाएंगे। स्टैटिक एंड इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स से आपके कॉन्सेप्ट इसके अंदर आप देख सकते हो। कोरिलेशन एंड रिग्रेशन है, डिजाइन ऑफ सैंपल सर्वे है, टाइम सीरीज एनालाइज है, इंडेक्स नंबर इसके अंदर आपको देखने को मिलने वाले हैं, विटल स्टैटिक है और static system and static organisation इसमें पूछी जाएगी इंडिया और राजस्थान से रिलेटेड। इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है, इकोनॉमी ऑफ राजस्थान है, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है और बेसिक ऑफ कंप्यूटर इसके अंदर पूछा जाएगा, जिसमें M S Word, Excel, PowerPoint और बेसिक नॉलेज ऑफ इंटर इसके इंटरनेट पूछी जाएगी।
तो ये आपके लिए आज का रिलीज हुआ संगणक भर्ती का कंप्लीट डिटेल्स था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसी प्रकार चैनल को सपोर्ट करते रहे, आगे बढ़ते रहे। धन्यवाद।